ठीक है, अवधि के बाद में क्या ले लेते हैं? प्रभाव। प्रभाव ले लेते हैं। और प्रभाव में आप देखो कि सबसे पहले ये आपातकाल लगा क्यों है? क्योंकि राज्य सरकार काम नहीं करी, किसके अनुसार से? संविधान के अनुसार से। राज्य सरकार मतलब मंत्रिपरिषद। अरे राज्य सरकार का मतलब क्या हो गया? मंत्रिपरिषद। तो सबसे पहले जिस वजह से ये लगा है ना, उस वजह को खत्म करो, मंत्रिपरिषद को भंग। मंत्रिपरिषद क्या हो जाती है? भंग हो जाती है। मंत्री परिषद, मंत्री परिषद भंग। पहला कारण समझ में आ गया, यानी कि आपातकाल लगा है मंत्रिपरिषद संविधान के अनुसार नहीं, तो सबसे पहले मंत्रिपरिषद भंग होगी। सेकंड क्या होगा? अब मंत्रिपरिषद कहाँ से आती है? विधानसभा से। तो विधानसभा का क्या सिचुएशन होगी? तो विधानसभा जो है, विधानसभा है वो पहले होगी निलंबित। ये सब मुंबई बाद के बाद हुए हैं। पहले होगी क्या? निलंबित, और फिर होगी भंग। ये बात भी समझ लो आप। विधानसभा पहले निलंबित होती है, निलंबित कर देते हैं। निलंबित और भंग होने में अंतर इतना है कि निलंबित होने पर पुनर्जीवित तो हो सकती है, भंग होने पर तो चुनाव होंगे फिर, ठीक है। इसलिए मुंबई वाद जो उन्नीस सौ चौरानवे में आया, उसमें मुंबई वाद ने कहा कि आपातकाल सबसे पहले तो आप अंतिम सिचुएशन में लगाओ, जब आपके पास कोई विकल्प नहीं हो, और आपातकाल लगाओ तो भी मंत्रिपरिषद को, सॉरी विधानसभा को भंग मत करो, क्योंकि आपातकाल सरकार की वजह से तो लगा। आप विकल्प तलाशने की कोशिश करो, क्या वहां पर कोई दूसरा जो विपक्ष है क्या वो सरकार बना सकता है, तो चुनाव का खर्चा बचाओ कम से कम। और यदि ऐसी स्थिति भी नहीं है तो केवल राष्ट्रपति निलंबित करेगा, फिर यदि भंग करना है तो संसद करेगी उसको। संसद भंग कौन करेगी? संसद। राष्ट्रपति निलंबित करेगा। तो ये इस प्रकार से संसद में फिर वो रखा जाए, संसद उसको पारित कर देती है तो वो विधानसभा क्या हो सकती है? भंग हो सकती है। तो ये सेकंड यहाँ पे जोड़ दिया गया। तीसरा पॉइंट यहाँ पे ये जोड़ा गया कि आपातकाल में अब यहाँ पर आप देखो विधानसभा यदि निलंबित हो गई तो विधानसभा काम नहीं कर सकती। बोलो, अरे आपको सस्पेंड कर दे तो क्या आप काम कर सकते हो क्या? तो उस दौरान सस्पेंशन के दौरान आप काम नहीं कर सकते हो। जब काम नहीं कर सकते हो तो राज्य सूची किसकी तरह व्यवहार करेगी अब? बिल्कुल सही, राज्य सूची किसकी तरह व्यवहार करेगी? संघ सूची की तरह।
की तरह व्यवहार करेगी। संघ सूची की तरह व्यवहार, अब संघ सूची की तरह व्यवहार करेगी तो अध्यादेश कौन लाएगा?
केंद्र सरकार।
केंद्र सरकार। कानून कौन बनाएगी? केंद्र सरकार। ठीक है, लेकिन यहाँ पर लगा हुआ है राष्ट्रपति शासन। ये तीन पॉइंट तो पहले से निकलते जाएँगे, आप सोचते चलो, आपके प्रभाव समझ में आते जाएँगे आपको। नेक्स्ट आप बात करें तो नाम क्या है इसका? राष्ट्रपति शासन। इसका मतलब इसका सर्वे सर्वा कौन होता है? राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति के बारे में बात कर लें कि राष्ट्रपति जो है यहाँ पे वो राज्यपाल या कोई और मान लो, अन्य भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि राज्यपाल ही हो, लेकिन सामान्यतः मान लेते राज्यपाल के माध्यम से शासन संचालन करता है। क्या करता है? शासन संचालन करता है। राष्ट्रपति क्या करता है? राज्यपाल के माध्यम से शासन संचालन करता है। क्योंकि राष्ट्रपति शासन है तो राष्ट्रपति क्या ला सकता है? अध्यादेश भी ला सकता है। सेकंड बात, और चूँकि राष्ट्रपति शासन ही नाम है तो संसद राष्ट्रपति को कानून बनाने की शक्तियाँ भी दे सकती है। यहाँ पे संसद क्या दे सकती है? संसद राष्ट्रपति को कानून बनाने की शक्ति प्रदान कर सकती है। ये तीन बातें आप राष्ट्रपति के साथ जोड़ लो, हो जाएगा ना? ठीक है, तो ये बातें हो गई। फिर इसके बाद में नेक्स्ट बात करें तो सुप्रीम, अपन कहते हैं कि उच्च राज्य उच्च न्यायालय की शक्तियों में कोई परिवर्तन नहीं होता, तो राज्य उच्च न्यायालय का स्ट्रक्चर अलग है, इसलिए वो बात भी है यहाँ पे कि उच्च न्यायालय जो होता है, जो न्यायालय होता है, राज्य न्यायालय, उसकी शक्तियों में परिवर्तन नहीं होता कि उनकी शक्तियों को भी आप छीन लो, क्योंकि विधायिका कार्यपालिका में परिवर्तन हो जाएगा लेकिन न्यायपालिका में परिवर्तन नहीं होगा। वो तो अपन ने उधर भी नहीं देखा, तो यहाँ पर भी वो पॉइंट है, चाहो तो लिख लो, वो नहीं लिखो तो भी बात वही आएगी इसकी। ये पाँच छः पॉइंट्स हैं, ये चार पाँच हैं, इनकी वजह ये इसके प्रभाव में आते हैं कि मंत्रिपरिषद, क्योंकि जिसकी वजह से लगा है सबसे पहले वो भंग होगी। मंत्रिपरिषद के बाद विधानसभा को आप निलंबित करोगे, लेकिन मुंबई बाद में ये कहा गया कि पहले निलंबित करो, फिर कोई संभावना नहीं हो तो फिर संसद इसको क्या करेगी, भंग करेगी। राज्य सूची कर, किसकी तरह व्यवहार करेगी, संघ सूची की तरह। तो इसमें आपको लिख सकते हो कि संसद आ, मतलब उस पर कानून बना सकती है, राष्ट्रपति अध्यादेश ला सकता है। राष्ट्रपति के बारे में अपनी बात दो तीन कर ली, ये बात यहाँ पर आपके प्रभाव में आ जाएगी, कोई दिक्कत है? चले आगे, चलिए लिख लिया होगा आप लोगों ने, तो ये इसके प्रभाव हो गए। पांचवा प्रभाव लिख लो भाई, न्यायालय की शक्तियों, उच्च न्यायालय की शक्तियों में परिवर्तन नहीं, मतलब हाँ इतना ही लिख दो, उच्च न्यायालय की शक्तियों में कोई परिवर्तन नहीं होता या कटौती नहीं की जा सकती, ऐसे लिख सकते हो। अब नेक्स्ट क्या बचा इसमें, अब तक कितनी बार लगा? देखो ये डेटा मेरे पास अभी तो है नहीं, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है कि अभी लेटेस्ट लगा है जम्मू कश्मीर में। क्यों? इससे पहले शायद जहाँ तक आप एक बार नेट से और चेक कर लेना 126 बार यानी 127 के लगभग हो गया अब तक। कितनी बार हो गया? 127 के लगभग हो गया। तो इसमें सबसे पहले अब आप ये एक्सरसाइज करके आओगे, कल बता दूँगा कि पहला कहाँ पर लगा था, ठीक है, सबसे ज़्यादा कहाँ पर लगा है, आज तक किस राज्य में एक बार भी नहीं लगा, सबसे ज़्यादा किस राज्य में लगा है, राजस्थान में कितनी बार लगा है, जब जब लगा उसकी टाइम पीरियड क्या था, ये आप लिख के लाओगे कल, उसका टाइम पीरियड क्या था, उस समय राज्यपाल कौन कौन थे, ठीक है ना, उस समय राज्यपाल कौन कौन से, संपूर्णानंद था कि रघुकुल तिलक था क्या और कोई था, तो आप एक बार उसको सारा का सारा देखोगे। फिर इसके बाद में अपन उस पर बात कर लेंगे, क्योंकि आप भी थोड़ा थोड़ा एक्सरसाइज करोगे मेरे साथ साथ। चलिए अब इसके बाद में ले लेते हैं वित्तीय आपात। देखो पहला लगा, वैसे मैं बोल देता हूँ, लेकिन पहला लगा था पेप्सू राज्य पंजाब में उन्नीस सौ इक्यावन में। इसके बाद में सबसे ज़्यादा आज तक शायद जहाँ तक मुझे पता मणिपुर में लगा है, यूपी से भी ज़्यादा लगा है, ठीक है, मणिपुर में ही लगा हो गया, मिजोरम है, मणिपुर ही है शायद, है ना, मणिपुर में लगा है। और आज तक तेलंगाना और छत्तीसगढ़ में एक बार भी नहीं लगा है, ठीक है, दो राज्यों में कभी भी नहीं लगा। और इसके अलावा अपन बात करें सबसे लेटेस्ट कहाँ पर लगा है, जम्मू कश्मीर में। राजस्थान में चार बार लगा है, उन्नीस सौ सड़सठ, सतहत्तर, अस्सी और बानवे। अवधि देख लेना, पहले वाले की शायद सबसे कम है, लास्ट वाले की सबसे ज़्यादा है, वो भी अभी भी देख लेना। उस समय राज्यपाल कौन थे, तो रघुकुल तिलक भी रहे, पहले में तो संपूर्णानंद थे शायद जहाँ तक है, दूसरे में रघुकुल तिलक और तीसरे में वही थे, चौथे में एम चन्ना रेड्डी, ऐसे कुछ है। तो आप चारों एक बार उसका सीक्वेंस जमा लेना और उसको एक बार देख लेना, क्योंकि सीक्वेंस में जमा करके आपको पूछा जा सकता है कि उस समय राज्यपाल कौन था। ये आप एक्सरसाइज कर लोगे तो आपका ये सारा का सारा हो जाएगा। चलिए अब इसके बाद में वित्तीय आपात, इसमें ज़्यादा नहीं है, वित्तीय आपात आर्टिकल कौन सा है, 360। इसमें भी सबसे पहले कारण, दूसरा क्या है इसकी अवधि, ठीक है, और वापस कैसे लिया जा सकता है इसको, और इसका प्रभाव, और अब तक लगा ही नहीं तो वो क्यों लिखूं, या लिखना है भाई, अब तक तो एक बार ही नहीं लगा अब तक, तो मैं क्रॉस ही कर देता हूँ ना इसको, एक बार भी इसका प्रयोग नहीं हुआ है। कारण की बात करें तो सिंपल सा है, वित्तीय संकट, क्या हो जाए, वित्तीय संकट उपस्थित हो जाए तो ये लग सकता है, ठीक है भाई, वित्तीय संकट हो जाए तो ऐसी स्थिति, वित्तीय संकट का मतलब दिवालिया होने पर आ जाए भारत, तो ऐसी स्थिति में इसको लगाया जा सकता है। अवधि की बात करें तो देखो राष्ट्रपति लगाता है इसको, और कितने माह के लिए? दो माह। और दो माह के बाद में संसद की स्वीकृति अनुमोदन, और स्वीकृति अनुमोदन के बाद में कितना चलता है ये? अनिश्चित। इसमें छः छः माह का टाइम वो नहीं है। एक बार संसद की स्वीकृति लेनी पड़ती है, उसके बाद में इसको अनिश्चित काल के लिए लगाया जा सकता है। ठीक है, देखिए फिर से समझ लीजिए, अवधि जो है इसकी, अवधि की बात करें तो सब राष्ट्रपति के द्वारा लगाया जाएगा, दो माह के लिए लगाया जाएगा। दो माह बाद में संसद की स्वीकृति, कौन सा अनुमोदन चाहिए, कौन सा बहुमत चाहिए यहाँ पे?
साधारण।
वेरी गुड, साधारण बहुमत चाहिए। बावन में कौन सा है?
विशेष बहुमत।
छप्पन में और साठ में साधारण बहुमत, ये ध्यान रखना।
साधारण।
और जो दो दो छः छः माह का जो टाइम पीरियड है वो यहाँ पर नहीं है।
नहीं।
ठीक है, इसके बाद में अनिश्चित काल के लिए इसको लगाया जा सकता है। वापस लेने की बात करें तो सेम वही है, राष्ट्रपति। अब देखो इसको भी कंपैरिजन आप कर सकते हो, कभी भी राष्ट्रपति इसको वापस ले सकता है। अब देखो वापस लेने की बात को भी आप ऐसे समझो, तीन सौ बावन में वापस लेने के कितने तरीके थे? दो। पहला कौन था? राष्ट्रपति। सेकंड कौन है? लोकसभा। लोकसभा के साधारण बहुमत से। छप्पन में वापस लेने का तरीका क्या है? एक। कौन है? राष्ट्रपति। और साठ में आप घर जा करके ये जो बताया ना छप्पन बावन, सबके कंपैरिजन कर लो एक बार, तो कुछ दिमाग में इधर उधर घूम रहा है ना, वो भी स्पष्ट हो जाएगा आपके। चलिए प्रभाव की बात करें यहाँ पे, इसका प्रभाव क्या होगा? कौन सा बात है? वित्तीय। अरे घर में
खर्च कम हो जाएगा।
दिवालिया हो जाए घर, पैसा नहीं हो खर्च करने के लिए, आपका मतलब आपने कोई बिजनेस में पिताजी ने पैसा लगाया और वो सारा चला गया, अब घर के पास वित्तीय संकट उपस्थित होगा, मतलब मकान बेचने की स्थिति आ गई, तो ऐसी स्थिति में सबसे पहले तो खर्चों में कटौती करेंगे। ठीक है, खर्चों में कटौती। फिर दूसरी बात, घर में कोई आपने पिताजी ने या घर में कोई नौकर रख रखे हैं तो सबसे फिर उनको कटौती, उनके वेतन भत्ते कम करेंगे, भाई तेरे को बीस हज़ार की जगह हम पाँच ही देंगे, लेना रहना तो रह, नहीं तो फिर जा, तो उनमें कटौती करेंगे। ठीक है ना। तो ये, और तीसरी कटौती, आपको राज्य मान लो, पिताजी को संघ मान लो, तो आपको पिताजी पहली बात ये कहेंगे, देख अब तक तू क्या खर्च करता था मुझे पता नहीं, लेकिन एक भी रुपया खर्च करेगा मेरे को बिना पूछे नहीं करेगा, मेरे को पूछ लेना, बिना पूछे एक रुपया खर्च नहीं करेगा। बोलो यही तो कहेंगे। यहाँ पर भी तीन ही बात है कि एक तो खर्चों में कटौती होगी, पहली क्या होगी? खर्चों में कटौती होगी, ठीक है, और दूसरा वेतन भत्तों में, वेतन भत्तों में कटौती होगी। और तीसरा, राज्य जो है ना, राज्य का कोई भी धन से जुड़ा हुआ विधेयक अब किसके पास आएगा? राष्ट्रपति के पास। राज्य पे मतलब राज्य कोई खर्चा नहीं कर सकता बिना राष्ट्रपति की अनुमति से। तो ये तीन चीजें आपके यहाँ पे कह सकते हैं कि राज्य के सभी वित्तीय मामले किसके नियंत्रण में आ जाएँगे? केंद्रीय नियंत्रण में। तो थर्ड पॉइंट आप लिख लो इसमें, राज्य के सभी वित्तीय मामले केंद्र के नियंत्रण में, राज्य के सभी वित्तीय मामले केंद्र के नियंत्रण में, नियंत्रण में। ये आपको यहाँ पे तीन बातें समझनी है कि खर्चों में कटौती, वेतन भत्तों में कटौती हो जाएगी, और वेतन भत्ते किसी के भी, ऐसे मत कह देना कि कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों के नहीं हो सकते, सबके होंगे, वो चाहेंगे जिसके हो जाएँगे।
राष्ट्रपति के
हाँ, वेतन भत्ते टोटल है, यहाँ पे कोई एक्सेप्शन तो है नहीं किसी का, तो सभी के आ सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद में राज्य के सभी वित्तीय मामले, वित्तीय मामले यानी अब पिताजी यही कहेगा कि बेटा कोई भी खर्च करना है ना तो मेरे को पूछ लेना, कहीं तू कल को ऐसा करे एक पार्टी कर लेते, पार्टी वार्टी अब तेरी बंद है सब, ठीक है। तो ये इस प्रकार से इसको कह सकते हैं। बात समझ में आ गई होगी आप लोगों को, है ना। आगे चलें, आपातकाल में कोई प्रॉब्लम है किसी को? नहीं है। तो नेक्स्ट अपन चलते हैं। अब देखो राष्ट्रपति समाप्त हो गया अपना, राष्ट्रपति का टॉपिक खत्म हो गया। ये राष्ट्रपति का टॉपिक खत्म नहीं हुआ, इसने बहुत सारे टॉपिकों को खत्म कर दिया। मतलब किसी का 20% पोर्शन खत्म हो गया, किसी का 30% हो गया, किसी का 40। आगे चलेंगे ना तो केवल मैं बोलूंगा ही कि वो वहां पे, अब जो नहीं आ रहा वो फिर मेरी समस्या नहीं है, मैं पहले कह रहा हूँ, क्योंकि जो पीछे जो टॉपिक जो मैं पढ़ा चुका हूँ, जिसकी बात मैंने यहाँ कर ली, वो आगे केवल बात नहीं करूँगा, केवल नाम लिखूंगा। जैसे आर्टिकल 78, आप सोचना, नाम बता दूंगा ये वो था, बाकी उसकी पूरी भाषा वाषा कुछ नहीं पढ़ाऊंगा,
हाँ थोड़ा थोड़ा।
नाम बता दूंगा कि आर्टिकल उससे रिलेटेड था। अब कोई पढ़ा हुआ है तो उसको तो प्रॉब्लम लास्ट तक नहीं आएगी, लेकिन जो नहीं पढ़ा हुआ है उसको तो मैं क्या कर सकता हूँ, उसको तो प्रॉब्लम आएगी। राष्ट्रपति पढ़ लिया तो अपन को साथ साथ राज्यपाल भी पढ़ लेना चाहिए, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी, ठीक है। तो राज्यपाल डालने से पहले, अपने राष्ट्रपति को पढ़ने से पहले संघ की कार्यपालिका देखी थी अपने, ठीक है। तो राज्यपाल को समझने से पहले राज्य की कार्यपालिका देखेंगे। तो यानी यहां पर मैं लेता हूं भाग 6, नाम क्या है? राज्य, ठीक है। और अनुच्छेद कहां से कहां तक है?
एक सौ बावन।
वेरी गुड, एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस। देखो जो पढ़ के आए हैं उनको आनंद आएगा, बाकी ऐसे मेरी तरफ देखेंगे कि ये बोल क्या रहा है, इसलिए पढ़ के आना इसको। ये मैंने पहले पढ़ा दिया। अब देखो आप पहले से कंपैरिजन करना जो मैंने पहले बताया।
मैंने वहाँ पर बताया था कि भाग पाँच से कंपैरिजन कराऊँगा। भाग पाँच में सबसे पहले क्या लिखा था मैंने? कार्यपालिका। तो यहाँ पर भी पहले क्या लिखूँगा मैं? कार्यपालिका। दूसरा क्या लिखा था वहाँ पे? विधायिका। तो यहाँ पर भी सेकंड नंबर क्या लिखूँगा मैं? विधायिका। देखो वहीं से ले लेंगे अपन पूरा का पूरा। और तीसरा क्या लिखा था वहाँ पे? न्यायपालिका। तो यहाँ पर भी थर्ड पे क्या लिखूँगा? न्यायपालिका। लेकिन सीएजी यहाँ पे नहीं होता, सीएजी तो दोनों का एक ही होता है, तो एक ही जगह उसका प्रावधान किया गया। वहाँ पे चौथा सीएजी लिखा था अपन ने, लेकिन सीएजी तो वही आर्टिकल केंद्र के लिए काम करते हैं, वही आर्टिकल राज्य के लिए काम करते हैं, तो सीएजी के लिए मुझे अलग से लिखने की आवश्यकता नहीं है, है क्या? चलिए मैं सीएजी नहीं लिख रहा। ये तो आप सभी को पता है कि एक सौ बावन से शुरू होगा, क्यों? और ये मेरे को पता है कि दो सौ सैंतीस पे ख़त्म होगा। बीच वाला आप लोग बताओगे मेरे को, बोलो विधायिका वहाँ कहाँ से शुरू हो रही थी? देखो संसद से शुरू होती, अस्सी कम
उन्यासी से
सेवेंटी नाइन से हो रही थी ना, तो यहाँ पर भी आप उसको सेवेंटी नाइन में कितने घटाने हैं?
दस ग्यारह
ग्यारह। कितने आए?
Sixty eight
sixty eight. और कितने जोड़ने हैं? सौ। तो कितने आए? वन सिक्सटी, बोलो हो गया ना, वहीं से होगा। तो ये वन सिक्सटी सेवन, इनको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको यदि वहाँ से याद है। फिर इसके बाद में मैंने बताया था विधायिका कहाँ पे खत्म होती थी? वन टू थ्री, एक सौ तेईस। अब एक सौ तेईस में कितने घटाएँगे अपन? दस। कितने आए? एक सौ तेरह। कितने जोड़ेंगे? सौ। तो कितने आए? दो सौ तेरह। वेरी गुड। तो दो सौ तेरह, तो ये कहाँ से शुरू होगा? दो सौ। की क्या अपन ने मेहनत? कुछ नहीं की, केवल वहीं से बना करके अपन ने लिख लिया इसको। तो आप ये ना, ये कार्यपालिका का वो उसका स्ट्रक्चर था। इस स्ट्रक्चर में यहाँ पर कौन कौन थे वो बात करते। यहाँ पर पहला वहाँ पर कौन था? राष्ट्रपति। तो उसकी जगह क्या लिखूं? वहाँ से उठाने सारे के सारे, और कुछ नहीं करना है। सेकंड क्या था?
उपराष्ट्रपति
उपराष्ट्रपति तो उपराज्यपाल नहीं होता है ना, तो इसको छोड़ दो। थर्ड क्या था? प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद। तो सीएम वह उसकी मंत्री परिषद, ठीक है। और चौथा क्या था?
अटॉर्नी जनरल
महान्यायवादी। तो यहाँ पे कौन आ जाएगा? महाधिवक्ता। महाधिवक्ता। एक बात बताओ, मैंने क्या मेहनत की? कुछ नहीं की। और आपने क्या किया? आपने भी कुछ नहीं किया, केवल वो जो फॉर्मूले लगाने हैं इधर आना और फिर आगे और देखना।
राज्यपाल के आर्टिकल में सारे पढ़ा चुका आपको, अरे पढ़ाया नहीं पढ़ाया, सारे मैंने राष्ट्रपति में ही पढ़ा दिया आपको, तो उनको रिपीट नहीं करूंगा यहाँ पे, क्योंकि रिपीट करते ही फिर रिकॉर्डिंग भी तो हो रही है सामने। इसके बाद में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के लिए मैंने आर्टिकल कौन से कौन से बताए थे, चौहत्तर से अठहत्तर, उन सब में ग्यारह घटा जोड़ो, एक सौ तिरसठ से सड़सठ, एक सौ सड़सठ। और वहां पर भी मैंने आपको कहा था कि इनके जस्ट बीच वाला जो था वो किसके पास था, महान्यायवादी के पास। तो इन, इन, इन आर्टिकल के जस्ट बीच वाला जो आर्टिकल है एक सौ पैंसठ, वो इधर आ जाएगा, बाकी चार इसके पास रह जाएंगे। आ गया ना? ये स्ट्रक्चर अपने देख लिया, तो लिख लिया क्या आप लोगों ने? इसको लिख लो एक बार। चलिए अब टॉपिक अपन शुरू करते हैं राज्यपाल। राज्यपाल में कुछ भी नहीं, मैं विद इन बीस पच्चीस मिनट में राज्यपाल खत्म कर दूं, क्योंकि राज्यपाल अपन ने पूरा राष्ट्रपति में पढ़ लिया, तो मैं बोल दूंगा सारा राज्यपाल में और क्या क्या चीज़ें आनी चाहिए, लेकिन राष्ट्रपति में पढ़ चुके तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है, आप घर जा करके टैली करोगे, जो एक्स्ट्रा है वो लिखवा दूंगा। देखो टॉपिक है राज्यपाल। राज्यपाल, राज्यपाल के आर्टिकल कौन कौन से हैं वो मैंने बता दिया। आर्टिकलों को एक बार सबसे पहले क्या होता है, पद, पद के साथ कार्य को करने के लिए नियुक्ति होते ही कार्यकाल में योग्यता, निर्योग्यता और शर्त, वो सॉरी शपथ, बस हो गए राज्यपाल के आर्टिकल सारे के सारे इसी में हो गए। एक सौ तिरपन से गिनते जाओ, पद, पद के साथ कार्य को करने के लिए नियुक्ति होते ही क्या शुरू होगा, कार्यकाल में क्या होगा, योग्यता, फिर निर्योग्यता यानी शर्त, और फिर शपथ। उनसठ तक हो जाएंगे आर्टिकल। मैंने पांच छह आपको बता रखे जो राष्ट्रपति में बता दिए थे, इसलिए उनको रिपीट फिर भी कर लिया। सबसे पहले देखते हैं नियुक्ति। सिंपल सा है, नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति, बस खत्म हो गया, इससे ज्यादा क्या बताएं। नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। लेकिन राष्ट्रपति नियुक्ति करने पर भी राज्यपाल जो संस्था होती है वो केंद्र के नियंत्रण के अधीन संस्था नहीं होती है, ये एक ऑटोनोमस स्वतंत्र संस्था होती है। राज्यपाल अपने आप में एक संस्था होता है, ठीक है ना, तो ये स्वतंत्र होती है। नियुक्ति लेकिन कौन करता है? राष्ट्रपति। अब यहाँ पर इसीलिए है कि राज्यपाल, अब राष्ट्रपति को याद करो, राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रमुख होता है, तो ये राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है। वो देश का मुख्य कार्यपालक होता है, मैंने बता दिया, तो ये राज्य का मुख्य कार्यपालक होता है। वो नाममात्र का प्रधान होता है केंद्र में, तो ये राज्य में नाममात्र का प्रधान होता है। वो बातें वहां पर ऐसे कैसे आ जाएंगी, तो उनको तो सेम की सेम रिपीट हो जाएगी। और यहाँ पर नियुक्ति केंद्र कर रहा है, काम राज्य के लिए कर रहा है, तो ये इसको कहते हैं दोहरी ताज की समस्या। मतलब दोहरे काम करता है, एक तो केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में भी काम करता है और राज्य के संवैधानिक प्रमुख के रूप में भी काम करता है। क्योंकि नियुक्ति हो रही है तो किसका प्रतिनिधि बन गए?
केंद्र का। तो इसका मतलब केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में काम करेगा। और चूँकि ये संवैधानिक प्रमुख है तो राज्य के मुखिया के रूप में भी काम करेगा। तो ये दो इसके अलग अलग कार्य होते हैं, जो तो मेंस में देखते हैं कि किस प्रकार से दोहरे ताज की समस्या क्या है और क्यों ये इस प्रकार से करता है, क्या राष्ट्र और कोई सुझाव जो भी है वो वहाँ पे होंगे। बाकी यहाँ पे नियुक्ति आपको समझ में आ गई। नियुक्ति के बाद में कार्यकाल के लिए तो कार्यकाल में सबसे पहला वर्ड है प्रसाद पर्यंत, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। अब प्रसाद पर्यंत के लिए मैंने अभी पहले बताया कि प्रसाद पर्यंत का मतलब है इच्छा पर्यंत उसकी, ठीक है। और प्रसाद पर्यंत के साथ साथ प्लस जाड़ एक और लिख दो पाँच वर्ष, पदग्रहण से पाँच वर्ष, पदग्रहण तो अब सब में रखा करो। तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत प्लस पाँच वर्ष। अब देखो मैंने आपको यही कहा था कि जब भी प्रसाद पर्यंत वर्ड आए तब उसकी अवधि गौण हो जाती है। कभी एग्जाम में भी आए कि राष्ट्रपति राज्यपाल का कार्यकाल बताओ आप, और उसमें ये दोनों ही ऑप्शन हो और एक छंटवारा हो तो किसको छांटना है? प्रसाद पर्यंत। और ये क्वेश्चन आया हुआ है प्रसाद पर्यंत। हाँ, यदि ऑप्शन में कह रहा हो कि दोनों को ले रहा हो कहीं पे तो फिर दोनों ही आएंगे, फिर एक में छांट देना। लेकिन यदि दोनों में से एक ही छंटवा रहा हो प्रायोरिटी में तो फिर प्रसाद पर्यंत, क्योंकि पाँच वर्ष की अवधि तो है इसकी। और ये यहाँ पर राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत और कार्यकाल हो गया, ठीक है। और दोबारा बात करें तो अब मैंने कहा था कि पाँच वर्ष जब भी देखने हो तो उसके पद ग्रहण से देखेंगे। चलो ये तो अब अपन ने बार बार बात कर ली, लिख देता हूँ पद ग्रहण। लेकिन पाँच वर्ष का कार्यकाल देखने के लिए आप दो भागों में बांटो इसको। मैंने कहा था अधिक कब होगा और कम कब होगा, ठीक है। अधिक कम हो, कब होगा और कम कब होगा। अधिक तो तब होगा, राष्ट्रपति का अधिक कब होता है? जब समय पर चुनाव नहीं हो। लेकिन यहाँ पे तो चुनाव की तो बात ही नहीं है कोई, तो इसका मतलब हो गया उत्तराधिकारी नहीं हो। अरे पाँच वर्ष होने वाले हैं और केंद्र सरकार ने उत्तराधिकारी नहीं बनाया, मतलब नए राज्यपाल की नियुक्ति नहीं की, तो पाँच वर्ष से बढ़ जाएगा, तब तक चलता रहेगा जब तक उत्तराधिकारी नहीं आ जाता। वहां पर चुनाव का सिस्टम था और यहाँ पर उत्तराधिकारी का सिस्टम है, ठीक है। तो पाँच वर्ष से अधिक हो सकता है, ऐसे मत सोचना कि हो नहीं सकता, हो सकता है। आर्टिकल मैं नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि आर्टिकल अपन पढ़ चुके हैं, उन आर्टिकलों का आप यहाँ पे जोड़ सकते हो। एक सौ तिरपन है, एक सौ चौवन है, एक सौ पचपन है, वो सारे अपन पढ़ चुके। जैसे नियुक्ति की बात करूंगा तो जो नियुक्ति वाला आर्टिकल था एक सौ पचपन, उससे बात करोगे। कार्यकाल की बात करूंगा तो एक सौ छप्पन की बात करोगे, एक सौ छप्पन में पुनः कार्यकाल भी था, तो ये आप ध्यान रखना, ठीक है। अधिक की स्थिति मैंने आपको बता दी। यदि मैं बात करूं कम, कम कब होगा, तो कम में तो देखो मृत्यु हो, त्यागपत्र दे दे। ये दो स्थितियाँ हैं, त्यागपत्र दे दे। त्यागपत्र में भी तो कमी हो सकता है, पाँच वर्ष से पहले भी तो जा सकता है, लेकिन यहाँ पर एक बात जो है वो ध्यान रखना कि देखो, फिर से एक बार और वेरीफाई कर लूँगा, लेकिन अब तक जो मैंने पढ़ा है उसके हिसाब से बता रहा हूँ, मृत्यु की स्थिति में नया राज्यपाल फिर क्या होगा? पद तो खाली हो गया, मैंने आपको कहा कि यह संवैधानिक प्रमुख है, पद खाली होना ही नहीं चाहिए। तो उस स्थिति में क्या प्रावधान रखा गया है? आप वहाँ से रिपीट करो जो राष्ट्रपति पढ़ा था अपन ने। यहाँ पर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस रहेगा। बात समझ में आ रही है क्या? यदि मृत्यु हो जाए, देखो त्यागपत्र के संदर्भ में ये बात नहीं लिखी हुई है, इसलिए मैं इसको नहीं कहूँगा, इसको देख लूँगा, लेकिन अभी केवल इतना समझो कि यदि राष्ट्र, राज्यपाल की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु की स्थिति में हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस जो होगा, अरे मैं ये ऐसे टर्मिनोलॉजी लिखता हूँ, दिक्कत थोड़ी है, धीरे धीरे समझ में आने लग जाएगी आपको। हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस जो है वो राष्ट्र राज्यपाल के रूप में काम करेगा जब तक कि केंद्र सरकार किसी राज्यपाल की नियुक्ति नहीं कर देती है। ये यहाँ पे थोड़ा दूसरी बात, इसी कार्यकाल में यदि अपन बात करें, पुनः कार्यकाल हो सकता है क्या? पुनः कार्यकाल हो सकता है क्या? तो बिल्कुल हाँ, पुनः कार्यकाल हो सकता है, कितने भी बार हो सकता है। जैसे राष्ट्रपति, यहाँ पे भी संविधान मौन है तो इसी में, लेकिन ये दोनों जैसे नियुक्ति को आप 155 में पढ़ोगे ना, तो कार्यकाल को कहाँ पढ़ोगे आप? एक सौ छप्पन में ही पुनः कार्यकाल है, क्योंकि मैंने राष्ट्र राज्यपाल के आर्टिकलों में पुनः कार्यकाल का आर्टिकल अलग से नहीं बताया आपको। राष्ट्रपति में अलग से बताया, मतलब अलग से है वहाँ पे, लेकिन यहाँ पे आपको अलग से नहीं मिलेगा। ये बात समझ में आ गई? लिख लिया? चले आगे, चलिए इसके बाद में तीसरी बात लेते हैं अपन यहाँ पे। एक अपन ने देखी थी योग्यता, ठीक है, और एक देखी थी अपन ने शर्त। शर्त को भी ले लेते हैं और योग्यता को भी ले लेते हैं, ठीक है ना। और शपथ, शपथ सेम राष्ट्रपति वाली डालना है आपको, तो कुछ ही अंतर नहीं आएगा, ठीक है। मैं बोल दूँगा उसको, लेकिन डालना वहीं से है तो मैं लिखवाऊँगा नहीं उसको। योग्यता में बात करें तो पहली योग्यता क्या थी? भारत का नागरिक, तो ये तो वो सेम वैसे के वैसे उठा लिया अपन ने, नागरिक। और दूसरी योग्यता क्या थी? 35 वर्ष। ये दो ही योग्यता है यहाँ पे, इसलिए मैंने लिखी है, बाकी और योग्यता मत डाल देना। जैसे जैसे वहाँ पे लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता थी, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखी हुई है, राज्यपाल के लिए दो योग्यता लिखी हुई है, ठीक है। दूसरी बात करें, यहाँ पर कुछ परंपरा भी है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी नहीं हुई है, लेकिन ये दो परंपराएँ चलती हैं, सामान्यतः पालन होता है और नहीं भी, क्योंकि परंपराएँ तो तोड़ दी जा सकती है, तो इसलिए परंपराओं का पालन हो भी सकता है और नहीं भी। योग्यता में दो बातें तो आप कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ोगे, ये मैं परंपरा बता रहा हूँ, मतलब आज तक ये परंपरा मानी जाती है कि ऐसा होना चाहिए, जैसे आदर्शवाद की बात करते हैं ना कि ऐसा होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए? पहली परंपरा, पहली बात यह कहती है कि राज्यपाल जो होना वो बाहरी हो, उस राज्य का नहीं होना चाहिए। बाहरी से समझ गए? उस राज्य का नहीं होना चाहिए, लेकिन होते हैं और बने भी हैं, तो इसको आप नहीं कर सकते। लेकिन आपको कहे कि भाई परंपराएं हैं दो। दूसरा, सीएम से परामर्श, सीएम से परामर्श ली जानी चाहिए कि उस राज्यपाल को नियुक्त किया जाए या नहीं किया जाए। जो भी राज्यपाल है उसको नियुक्त करने से पहले उस राज्य के सीएम से परामर्श लेना चाहिए। ये दो परंपराएं चली आ रही है, लेकिन इन परंपराओं का बहुत बार क्या हुआ है, वायलेंस भी हुआ है, उनको तोड़ा भी गया है और, और बहुत बार इनको निभाया भी गया। तो दोनों ही बातें चलेंगी यहाँ पे।
संविधान नहीं लिखी परंपरा।
परंपरा संविधान में लिखता तो परंपरा क्यों होती, बोलो। शर्त की बात करें, शर्त वहां से उठा लो, वो ऐसे कैसे, वो मैंने वहां पे आपको पता हो तो चार नंबर से लिखाई थी ना, चार नंबर से लास्ट तक की जो है वो उठा लो। लाभ के पद पर नहीं हो, किसी सदन का सदस्य नहीं हो, यदि है तो सदस्यता से त्याग पत्र हो जाएगा। निःशुल्क आवास, भत्ते, परिलब्धियां, वो सारी शर्तें एज it is वहां से उठा लेना। क्यों? अरे उठा लोगे ना तो ऐसे कैसे वहां से ले लेना। जो नए हैं वो अपने जो भी पहले से क्लास ले रहे हैं उनकी कॉपी को स्कैन कर ले जाना, तो आज जा करके पहले वाला वो लिख लेना ताकि आपको आगे दिक्कत नहीं आए। ये तो इनका परिचय पूरा हो गया। नेक्स्ट चले, चलिए नेक्स्ट चलेते हैं तो इसकी शक्तियां, राज्यपाल की शक्तियां। शक्तियों में वही पहली शक्ति कौन सी है? विधायी। दूसरी कौन सी है? कार्यपालक। तीसरी कौन सी है? वित्तीय, न्यायिक, और एक अपन एक्स्ट्रा यहां देख लेते हैं विवेकाधीन। शक्तियों में नहीं, लेकिन विवेकाधीन उसको राष्ट्र एक अलग से कह सकते हैं, लेकिन यहां से चलो उसको अलग से लिखा दूंगा मैं। तो शक्तियों को तो अपन चार ही भागों में ले लेते हैं, क्योंकि सैनिक शक्तियां इनके पास होती नहीं है, आपातकालीन होती नहीं है, कूटनीतिक होती नहीं है। वहां से ये चारों उठाएंगे। और देखो सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे विधायी शक्ति वहां पे पड़ी ना आपने, सेम यहाँ पर आ जाएगी। वहां पे आपने पढ़ा कि वो संसद का अभिन्न अंग है तो विधानमंडल का अभिन्न अंग है, ठीक है। फिर वहां पे आपने सेकंड चीज पढ़ी कि मतलब है ना सत्रावसान सत्राउत्तर भंग, तो वो सेम चीजें यहाँ पर भी आ जाएगी, केवल संस्था का नाम बदलेगा। संसद की जगह आप लिखोगे विधानमंडल, लोकसभा की जगह लिखोगे विधानसभा, राज्यसभा की जगह लिखोगे विधान परिषद, ठीक है। फिर अपन ने वहां पे सेकंड बात देखी थी कि सदस्यों की शपथ पत्र, सदस्यों की अयोग्यता का निर्धारण सेम यहाँ पर आ जाएगी। संयुक्त अधिवेशन का यहाँ कोई प्रावधान है नहीं, और विधेयकों पर अनुमति वो वहां से उठा करके यहाँ रख दो, सारी की सारी चीजें। तो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ऐसे कैसे उठ करके यहाँ पे आ जाएगा।
ठीक है, ये एक्सरसाइज कर लोगे आप, अरे घर जाकर के दोबारा इसमें भी लिख लेना वो एक्सरसाइज। आपके पास जो भी जो बुक्स हो लक्ष्मीकांत की प्रेफर करना मोस्टली वो बुक हो, उसमें से देख देख करके वो पॉइंट्स यहाँ पर भी लिख लेना। सेम ही है तो अलग तो है ही नहीं ना। कार्यपालक शक्तियों में बात करूं तो भी सेम ही है। और कार्यपालक में बात करें तो मैंने आपको लिखाया था कि समस्त कार्यपालक शक्तियां राज्यपाल में निहित होती हैं, ठीक है। और समस्त कार्यपालक शक्तियों के बाद में कौन कौन सी कार्यपालक शक्तियां होती है, नियुक्तियां, और वो सारा का सारा स्ट्रक्चर आयोग और आयोग के अलावा पीएम के साथ उसके क्या रिलेशन है, तो वो राष्ट्रपति के टॉपिक से आप ऐसे कैसे उठा सकते हो। तीसरी बात करें वित्तीय शक्तियां, तो वित्तीय शक्तियों में पांचों पॉइंट ऐसे कैसे आ जाएंगे, कैसे धन विधेयक राज्यपाल की पूर्व अनुमति से रखा जाता है, वित्त आयोग का राज्यपाल के द्वारा क्या किया जाता है, प्रत्येक पांच वर्ष में गठन किया जाता है, वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की क्या की जाती है, नियुक्ति की जाती है, बजट प्रस्तुत करवाया जाता है, आकस्मिक निधि का संचालन किया जाता है। पांचों पॉइंट आ गए। चलिए इसके बाद में न्यायिक शक्तियों में देखें तो न्यायिक शक्तियां राष्ट्र अभी अपने राज्य राष्ट्रपति के साथ पूरी पढ़ी ली, तो न्यायिक शक्तियों में एक्स्ट्रा कुछ है नहीं। यहाँ पे वहाँ पे उच्च न्यायालय और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं, तो यहाँ पे जिला कोर्ट के न्यायाधीश आ जाएंगे। भाई यहाँ पर न्यायिक शक्तियों में नियुक्ति जो होगी उसमें डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट है उसके न्यायाधीश आ जाएंगे, इनकी नियुक्ति होगी, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के न्यायाधीशों की यहाँ पे नियुक्ति हो जाएगी। ठीक है, अब आगे चलिए। आज पहली बार कौन कौन है, थोड़ा सा एक बार इसको देखना क्योंकि सेम चीजें रिपीट हुई है तो मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ उनको। इसके बाद में एक है विवेकाधीन शक्तियां लिखो, राज्यपाल के विवेकाधिकार, ये समझ लो विवेकाधिकार। विवेकाधिकार को दो भागों में बांट सकते हैं अपन। ये विवेकाधिकार कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है, एक सौ तिरसठ में। एक सौ तिरसठ में थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज है, वहां पे लैंग्वेज लिखी हुई है कि राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह को मानना बाध्यकारी होता है। यहाँ पर है कि राज्यपाल अपने विवेकाधि विवेकाधिकार को छोड़ करके ऐसी शक्तियां जो उसके विवेक के अधीन है उन शक्तियों को छोड़ के बाकी शक्तियों के संदर्भ में मंत्रिपरिषद के हिसाब से काम करता है। तो विवेकाधीन शक्तियां हैं कौन सी, जिनमें राज्यपाल अपने हिसाब से काम करता है, यानी मंत्रिपरिषद की सलाह नहीं मानता हो। तो ऐसी शक्तियां कौन सी है, तो उन शक्तियों को दो भागों में बांट सकते हैं। पहला संवैधानिक विवेकाधिकार, और सेकंड कह सकते हैं परिस्थिति जन्य परिस्थिति जन्य परिस्थिति जन्य का मतलब हो गया कि सिचुएशन के हिसाब से कौन कौन सी चीजें हैं। संवैधानिक में देखिए पहली जो है वो है अनुच्छेद 200 मैं लिखा दूँगा इसकी भाषा, एक बार समझ लो इसको। अनुच्छेद 200 अनुच्छेद 200 ये कहता है कि किसी विधेयक को राष्ट्रपति सॉरी किसी विधेयक को राज्यपाल राष्ट्रपति के विचारार्थ भेज सकता है। तो इसमें मंत्रिपरिषद को नहीं पूछेगा, ये उसके विवेक के अधीन आएगा। अनुच्छेद 200 का प्रयोग। दूसरी शक्ति के बाद बारे में बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन जो अभी अपन ने देखा, राज्यपाल राज, जो राष्ट्रपति शासन है उसकी सिफारिश जो करेगा वो भी उसकी विवेक की शक्तियों में आता है। तीसरी विवेक की शक्तियों में आता है एक सौ सड़सठ, ये याद करो आपको मैंने पढ़ाया। एक सौ सड़सठ में ग्यारह जोड़ के देखो अठहत्तर मैंने पढ़ाया राज्य राष्ट्रपति का। अठहत्तर में राष्ट्रपति एक किसी भी प्रशासनिक और विधायी मामलों में राष्ट्र जो प्रधानमंत्री से क्या मांग सकता है, सूचना मांग सकता है, मांग सकता है ना। तो यहाँ पर भी यही है कि राज्य के प्रशासनिक और विधायी मामलों के संदर्भ में राज्यपाल मुख्यमंत्री से सूचना मांग सकता है। तो ये उसका विवेकाधिकार है कि वो कभी भी मांग सकता है, उसमें मुख्यमंत्री या मंत्रिपरिषद को पूछने की आवश्यकता नहीं होती है। चौथा जो होता है, ठीक है ना, तो चौथा एक रॉयल्टी होती है जो अभी लिखा दूँगा मैं। जो चार राज्य हैं, एक तो असम है, एक मेघालय है, एक त्रिपुरा है और एक है मणिपुर। ये चार राज्य हैं नॉर्थ ईस्ट के। इन चार राज्यों में जो खनिज वहाँ से उत्पन्न होता है उसमें वहाँ की एक विकास परिषद, जनजाति विकास परिषद, उसको कितनी रॉयल्टी दी जानी चाहिए, इसका निर्धारण कौन करेगा? राष्ट्रपति। बात समझ गए? दोबारा समझ लो, सॉरी राज्यपाल, राज्यपाल की रॉयल्टी का निर्धारण करता है। रॉयल्टी का निर्धारण का मतलब हो गया चार राज्य हैं जो नीचे से आप चलो उसमें राज्यों में, तो असम, असम के नीचे मेघालय, मेघालय से चलो त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद मिजोरम को छोड़ दो, ऊपर एक मणिपुर, ऐसे आप नीचे से चलोगे ना मैप में तो वो चार राज्य हैं जिसमें एक मिजोरम को छोड़ना है, तो वो चार राज्यों में खनिज रॉयल्टी का, जो रॉयल्टी कौन सी, खनिज की, ठीक है, खनिज रॉयल्टी का निर्धारण करता है। क्या करता है? निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा, वो सॉरी राज्यपाल के द्वारा। अभी मैं लिखा दूँगा इसको, लैंग्वेज में लिखा दूँगा, लेकिन पहले समझ लो। चार बातें आपको समझ में आ गई। पांचवी बात और है यहाँ पे एक, वो यहाँ लिख देता हूँ। पांचवी, जनजाति कल्याण मंत्री, जनजाति कल्याण मंत्री की नियुक्ति। इसमें भी वो मंत्रिपरिषद से नहीं पूछेगा कहाँ कहाँ पर? एमपी, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ये चार राज्य हैं। इन चार राज्यों में जो जनजाति कल्याण मंत्री होता है उस संदर्भ में नियुक्ति का अधिकार इसके पास ही है, मतलब मंत्रिपरिषद की सलाह नहीं मानेगा, वहां पे वो अपने विवेक के अधीन किसी को नियुक्त कर सकता है। ये पांच तो कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं अपन, ठीक है। इन पांच के अलावा परिस्थिति से उत्पन्न कभी कभी यार ऐसी सिचुएशन भी हो जाती है कि उसको विवेक के हिसाब से काम करना पड़ता है। जैसे जैसे पहली बात करें, सीएम की मृत्यु हो जाए, सीएम की मृत्यु हो जाए या अच्छा सीएम की मृत्यु हो जाए और अपना उत्तराधिकारी नहीं छोड़ के जाए किसी को। अरे सीएम मान लीजिए कोई भी सीएम है किसी भी राज्य का और उसकी मृत्यु हो जाए अचानक से और अपना उत्तराधिकारी वो छोड़ के नहीं जाए, तो ऐसी स्थिति में किसको सीएम बनाया जाना है, इसका निर्धारण राज्यपाल के विवेक के अधीन आ जाता है। दूसरा, विधानसभा में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हो तो किस दल को आमंत्रण करना है। तीसरा, विधानसभा में विश्वास खो दे, सरकार विश्वास अपना खो दे, ठीक है ना, और उस समय उसको बर्खास्त करने का अधिकार भी किसके पास है, राज्यपाल के पास। ये भी उसके विवेकाधीन शक्तियों में आते हैं। तो आपको ये जो विवेक, ये चैप्टर अलग है राष्ट्रपति से, इसलिए इसको मैंने आपको अलग बताया। अब आप इसके पॉइंट्स आप लिख लो। पहला, हाँ मैं लिखा देता हूँ भाषा, ये चार्ट तो बना ही लिया होगा आपने। संवैधानिक में लिखो अनुच्छेद 200 के अधीन के तहत कर दो, अनुच्छेद 200 के तहत किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ रखना, किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ रखना, पहला पॉइंट, ठीक है।
ये धन विधेयक भी हो सकता है। धन विधेयक भी हो सकता है।
धन विधेयक भी जा सकता है वहां तो जाने में तो क्या दिक्कत है, लेकिन धन विधेयक को भेजता, धन विधेयक भी जाता, प्रत्येक विधेयक जा सकता है राज्य का, तो धन विधेयक नहीं प्रत्येक विधेयक जा सकता है। नेक्स्ट, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन के लिए सिफारिश, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन के लिए सिफारिश। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री से राज्य के विधायी एवं प्रशासकीय कार्यों के बारे में, राज्य के विधायी एवं प्रशासकीय कार्यों के बारे में सूचना मांगना।
नेक्स्ट, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मणिपुर में जनजाति कल्याण परिषद के लिए खनिज रॉयल्टी का निर्धारण करना, खनिज रॉयल्टी का निर्धारण करना, खनिज रॉयल्टी का निर्धारण करना। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और झारखंड में जनजाति कल्याण मंत्री की नियुक्ति। ठीक है, जनजाति कल्याण मंत्री की नियुक्ति। अब परिस्थिति जन्य में लिखो। नंबर एक, मुख्यमंत्री की मृत्यु होने एवं उसका उत्तराधिकारी न होने की स्थिति में मुख्यमंत्री की नियुक्ति, नए मुख्यमंत्री की नियुक्ति कर दो, नए मुख्यमंत्री की नियुक्ति। विधानसभा में नेक्स्ट पॉइंट, किसी दल को स्पष्ट बहुमत न प्राप्त करने की स्थिति में, किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत न प्राप्त करने की स्थिति में किसी दल को सरकार बनाने के लिए बुलाना, बुलाना, किसी दल को सरकार बनाने के, बनाने के लिए बुलाना। विधानसभा में नेक्स्ट पॉइंट, विश्वास मत खोने की स्थिति में मंत्रिपरिषद को बर्खास्त करना।
मंत्रिपरिषद को बर्खास्त करना, ठीक है। ये आपका टॉपिक हो गया है पूरा राज्यपाल का। आप इस पे अब एक बार देख लेना, ठीक है ना, और घर जा करके एक बार इसमें जो भी राज्यपाल के टॉपिक आप राष्ट्रपति को पढ़ोगे ना तो आपको मतलब टाइम भी नहीं लगेगा बिल्कुल भी। और जो राष्ट्रपति में पढ़े ना वही पॉइंट यहाँ डालने सारे के सारे एज it is डाल करके अपनी कॉपी में फिर राष्ट्रपति राज्य, ऐसे पीएम और सीएम चलाएँगे, ऐसे टॉपिकों को कोरिलेट करते हुए चलाएँगे तो आधा सिलेबस आधा हो जाएगा, फायदा डबल हो जाएगा अपना, ठीक है।